स्वागत है मेरे YouTube channel study together with Vikas पर। जैसा कि आपको पता है कि आज हम एक अपना नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है coding And decoding. आपने ये टॉपिक पहले पढ़ रखा होगा तो आपको पता होगा कि इसमें से क्वेश्चंस हमेशा ही एग्जाम में आते हैं और चाहे रेलवे का एग्ज़ाम हो चाहे एसएससी कोई भी एग्ज़ाम हो, आपके सामने हर एग्ज़ाम में एक से दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, है ना। देखिए coding decoding में हमें क्या करना होता है, कोडिंग और decoding, उसे डिकोड करना पड़ता है। पहले जो हमारा कोड दिया है उसे डिकोड करना पड़ता है और उसके लिए अगर हमें डिकोड करना है तो कुछ लॉजिक भी लगाना पड़ेगा, है ना। चलिए मैं आपको क्वेश्चन के थ्रू समझाता हूँ। इसमें दे रखा है in a certain code teacher is written as, कुछ वर्ड्स दे रखे हैं। देखिए ये हमारा पहला क्वेश्चन है, टीचर जो हमारा वर्ड है, टीचर जो हमारा वर्ड है, हमें क्या कोडिंग दे रखी है इसकी, वी जी सी। हमें टीचर को इस तरीके से कोड दे रखा है, ठीक है। तो हमें पता करना होगा कि पहले इसमें हमने कौन सी लॉजिक लगाई है कि हमें टीचर का ये कोड मिला है, है ना। तो हमें इसको फाइंड आउट करना पड़ेगा। अब देखिए इसे फाइंड आउट करने के मैं आपको एक सम, सबसे बेस्ट तरीका बताता हूँ। देखिए अगर आप इन नंबर्स की कोडिंग कर लेते हैं या इन नंबर्स इन लेटर्स की नंबर में चेंज कर लेते हैं, नंबर में लिख लेते हैं और इनको भी नंबर में लिख लेते हैं, तो आपको ईजिली इनमें रिलेशन पता चल जाएगा, ठीक है। ये देखिए जैसे अगर आप, आप डायरेक्ट भी देखना चाहें तो देखिए टी यू वी मतलब यहाँ पर क्या हुआ प्लस टू, यहाँ पर प्लस टू हुआ, ई एफ जी यहाँ पर भी प्लस टू हुआ, है ना, ए बी सी तो यहाँ पर भी प्लस टू हुआ। मतलब आपको यहाँ पता चला कि हर लेटर में टी में प्लस टू करने पर वी मिल रहा है, ई के बाद एफ जी सेवन, ए हमारा फर्स्ट नंबर पे आता है, प्लस टू किया तो थ्री, थ्री नंबर पे हमारा सी आता है। जैसे कि सी हमारा आता है थर्ड नंबर पे, प्लस टू किया फाइव, फाइव में ई आता है हमारा। इस तरीके से हमें पता चला कि इसमें हर लेटर में दो दो ऐड करेंगे, प्लस टू करेंगे तो हमें ये सारे लेटर्स मिल रहे हैं, ठीक है। एच में प्लस टू करेंगे तो जे मिल रहा है, ई में प्लस टू किया तो हमें जी मिल रहा है और आर में प्लस टू किया तो हमें टी मिल रहा है, ठीक है। अब हमें इसका लॉजिक पता चल गया कि हमें ये वाला जो कोड हमें दे रखा है ये हमें कैसे फाइंड आउट करना है। तो अब इसमें पूछा है how will student be written in the same code, student को हम कैसे लिखेंगे। तो देखिए स्टूडेंट जो वर्ड हम यहाँ पर लिखेंगे, स्टूडेंट ही हमने लिख लिया यहाँ पर, ठीक है। अब हम इसमें अगर प्लस टू करते हैं तो हमें क्या क्या मिल रहा है। देखिए सारे नंबर्स में या सारे लेटर्स में प्लस टू किया तो एस के बाद यू मिल रहा है यहाँ पर प्लस टू करने पर, टी के बाद प्लस टू करने पर वी मिल रहा है, यू के बाद डब्ल्यू मिल रहा है। ऐसे ही डी में प्लस टू किया तो यहाँ पर एफ मिल रहा है, ई में प्लस टू किया तो जी मिल रहा है, एन में प्लस टू किया तो पी मिल रहा है, और यहाँ पर टी में प्लस टू करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, वी मिलेगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके चारों ऑप्शन में से ये कोड जो दे रखा है वो किस ऑप्शन में है, वही हमारा आंसर होगा। अब आप देखिए कौन सा कोड दे रखा है, यू वी डब्ल्यू. देखिए आपके सी और डी ऑप्शन तो अपने आप ही एलिमिनेट हो जाएंगे क्योंकि ये दोनों ऑप्शन हमारे यू से स्टार्ट नहीं हो रहे हैं, ठीक है। अब देखिए यू वी डब्ल्यू हमारे फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन दोनों में दे रखा है यू वी डब्ल्यू. फिर इसके आगे देखिए एफ, एफ देखिए हमारा सेकंड ऑप्शन में दे रखा है, it means second option हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। इस तरीके से हम क्वेश्चन करेंगे। चलिए फ्रेंड्स चलते अपने अगले क्वेश्चन पर। अगले क्वेश्चन हमसे क्या पूछा है, देखिए अगले क्वेश्चन में जो हमसे पूछा है वो हमें क्या दे रखा है question, in a certain code test is written as 72। Test जो हमारा वर्ड है टेस्ट, ओके, टेस्ट हमारा जो वर्ड है वो हमें किसके बराबर दे रखा है, 72। अब हमें ये पता करना है how will tiger is written in the same code. Tiger जो हमारा वर्ड है उसको हम क्या नंबर लिखेंगे, ठीक है। अब आपको इसमें लॉजिक फाइंड आउट करना होगा कि हमने टेस्ट को किस तरीके से एनकोडिंग किया उसमें कि हमें 72 मिला। तो मैंने आपको क्या बताया था, सबसे पहले लेटर्स को नंबर में कन्वर्ट कीजिए, आप उससे आसानी से फाइंड आउट कर सकेंगे। देखिए टी को क्या लिखते हैं 20, ई को लिखते हैं 5, एस को लिखते हैं 19 और टी को हमारा दोबारा 20। अगर आप इन दोनों को, इन चारों नंबर्स को ऐड करते हैं तो कितना मिलता है, 20 और 20 40, 59 और 64। मतलब इन चारों नंबर्स का हमें सम मिल रहा है वो 64, बट यहाँ पर कितना दे रखा है 72। मतलब अगर हम यहाँ पर देखें 72 माइनस 64 तो कितना मिला हमें 8। मतलब 4 लेटर्स थे और 8 काउंट हमारा बढ़ गया या 8 नंबर बढ़ गया, मतलब पर लेटर हमारे टू टू नंबर्स बढ़े हैं। तो 20 को, सॉरी देखिए अगर यहाँ पर टी का कोई ट्वेंटी दे रखा था तो प्लस टू करेंगे तो कितना हुआ ट्वेंटी टू, फाइव में टू ऐड किया सेवन, नाइनटीन को किया टू ऐड ट्वेंटी वन और ट्वेंटी में ऐड किया तो ट्वेंटी टू। अब आप इनको ऐड करके देख सकते हैं, टू वन थ्री और टू, सॉरी फाइव और टू सेवन, हाँ ये देखिए अगर आप इनको ऐड करते हैं टू वन थ्री, थ्री और सेवन टेन, टेन और टू ट्वेल्व और वन टू फोर सिक्स और वन सेवन, ये देखिए आपको सेवेंटी टू मिल गया ना। अब सेम लॉजिक, ये सेम लॉजिक हम इस वाले वर्ड में लगाएंगे, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या दे रखा है, टी का होता है ट्वेंटी, आई का होता है नाइन, जी का होता है सेवन, ई को लिखते हैं फाइव और आर को लिखते हैं एटीन। अब फ्रेंड्स इन सब का ऐड करिए और उसमें आप कितना ऐड करेंगे, ये देखिए फाइव लेटर्स दे रखे हैं ना, तो फाइव की जगह पर लेटर में टू ऐड करना है, तो डायरेक्ट हम टेन ऐड करके लिख सकते हैं, या फिर इसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं ट्वेंटी को ट्वेंटी टू, नाइन को इलेवन, सेवन को नाइन, फाइव को सेवन और एटीन को ट्वेंटी। अब आप ये सारे नंबर्स को ऐड कर लीजिए तो आपको इसमें क्या आंसर मिलेगा ये आप पता कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से ये क्वेश्चन हमारे बहुत इजी हैं और ये नंबर्स को ऐड करना, देखिए मैंने आपके सामने आपको लॉजिक बताया कि इसमें क्या लॉजिक यूज़ हुआ है। तो अगर आप ये सारे नंबर्स ऐड करेंगे तो आपको कितना मिल रहा है, देखिए इलेवन और नाइन ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर्टी, फोर्टी और twenty sixty, sixty two plus seven sixty nine, मतलब इसका जो सम है वो है हमारा सिक्सटी नाइन। अब आप देख सकते हैं ऑप्शन में सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन हमारा ऑप्शन डी दे रखा है, है ना, ऑप्शन डी हमारा दे रखा है सिक्सटी नाइन। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम क्या करेंगे कि पहले लेटर को डिकोड करेंगे, है ना, उसमें कौन सा लॉजिक यूज हो रहा है, पहले लेटर को डिकोड करेंगे, फिर उसमें हम अपना सेम लॉजिक लगाएंगे जिस वर्ड के लिए हमसे पूछा गया है। फ्रेंड्स मैं बता रहा हूँ आपको ये क्वेश्चंस बहुत ही इजी होते हैं, बस आपको सिर्फ क्या चाहिए इसमें प्रैक्टिस। अगर आप इन क्वेश्चंस की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आप मानकर चलना ये मार्क्स एकदम फ्री के होते हैं आपके लिए, है ना, ये मार्क्स बिल्कुल फ्री के होते हैं अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हैं तो। चलिए अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगले क्वेश्चन में क्या दे रखा है, in a certain code roast is written as P Q Y U R. इन्होंने कहा है रोस्ट को हमने लिखा है P Q Y U R, तो हम रेनफॉल को क्या वर्ड लिखेंगे, ठीक है, या फिर रेनकोट का, रेनफॉल का जो वर्ड आएगा डिकोडिंग करके वो क्या होगा। यहाँ पर वर्ड का हमारा क्या लिखा है, थर्ड नंबर का question roast, R O A S T. Roast को इन्होंने क्या लिख रखा है, P Q Y U R, ठीक है। अब देखिए आपको ये वर्ड देखकर कुछ रिलेशन समझ में आ रहा होगा कि इनमें क्या हो रहा है। आपको मैंने एक सिंपल तरीका बताया है कि आपको क्या करना है, इसमें इन वर्ड्स के पहले नंबर में नंबर लिखना है और इनके भी नंबर लिखना है, तो आपको रिलेशन आराम से फाइंड आउट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप प्रैक्टिस अच्छे से कर रखा है आपने, काफ़ी हंड्रेड्स ऑफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रखी है, तो आपको देखते साथ ही पता चल जाएगा। देखिए जो बिगनर्स हैं उनके लिए मैं एक सिंपल तरीका बताता हूँ। आर को हम क्या लिखते हैं 18, ओ को लिखते हैं 15, ए को लिखते हैं 1, एस को लिखते हैं 19 और टी को लिखते हैं 20, है ना। ये हमारे ये वर्ड हो गए। और इनको हम क्या लिखते हैं, पी को लिखते हैं हम 16, क्यू को लिखते हैं 17, वाई को लिखते हैं हम 25, टी को लिखते हैं 21 और आर को लिखते हैं हम 18, ठीक है। अब देखिए आप नंबर्स देखकर इनमें आराम से रिलेशन निकाल सकते हैं। देखिए 18 से 16 मतलब माइनस टू हुआ, 15 से 17 गया मतलब प्लस टू, और 1 से 25 मतलब पीछे गया, है ना। तो इसके बीच में क्या होगा z, तो यहाँ पर क्या हुआ माइनस टू। देखिए अगर आप यहाँ से देखें तो वाई जेड ए ऐसे गया ना, ऐसे, तो ऐसे देखिए 19 में हमने प्लस टू किया तो 21। अब देखिए आपको यहाँ पर minus two plus two minus two plus two, तो यहाँ पर माइनस टू हो रहा है। देखिए ट्वेंटी में से टू गया तो एटीन। तो आपको यहाँ पर लॉजिक तो पता चल गया कि यहाँ पर minus two plus two minus two plus two minus two, ये वाला लॉजिक यहाँ पर यूज हो रहा है। तो अब आप देखिए अगर आपको वर्ड निकालना है रेनफॉल, तो रेनफॉल के लिए आप क्या लिखेंगे, यहाँ पर रेनफॉल वर्ड लिखेंगे। रेनफॉल आपने वर्ड लिखा, ठीक है। <clears throat> अब आप यहाँ पर देखिए आर से पहले क्या आता है बताइए, ये आर हमारा आता है 18 नंबर पे, 18। और अब आपको क्या करना होगा, यहाँ से माइनस टू किया था ना, तो माइनस टू करिए, माइनस टू किया तो यहाँ पर क्या आ जाएगा पी आ गया ना। अब यहाँ पर प्लस टू, यहाँ माइनस टू, यहाँ प्लस टू, यहाँ माइनस टू, यहाँ प्लस टू, यहाँ माइनस टू और यहाँ पर प्लस टू किया। अब देखिए ए में, देखिए इनको थोड़ा सा और इजी करने के लिए आप कैसे कर सकते हैं, ए में प्लस टू किया तो वन में प्लस टू किया थ्री, थ्री पर आता है सी। इस तरीके से एन, एन में टू प्लस किया तो क्या आएगा पी आएगा यहाँ पर, और ए में प्लस टू किया तो सी आएगा, और एल में प्लस टू किया, एल L M N, यहाँ पर एन आ गया। अब देखिए अगर आप इसे पूरा सॉल्व भी नहीं करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि इसका मैं आंसर जल्दी से जल्दी पता चले, तो अब आप देखिए फर्स्ट लेटर और लास्ट लेटर, यहाँ फर्स्ट लेटर दे रखा है पी और लास्ट लेटर दे रखा है एन। तो अब आप देखिए किस ऑप्शन में आपको पी और एन फर्स्ट और लास्ट लेटर दे रखा है। तो देखिए ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में पी और एन फर्स्ट और लास्ट लेटर दे रखी है, सी और डी तो आपका वैसे ही क्वेश्चन गलत, वो ऑप्शंस गलत हो गए, है ना। अब आप क्या करेंगे इसमें कि यहाँ पर और फाइंड आउट करेंगे। देखिए यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन में भी पी सी दे रखा है स्टार्टिंग वर्ड, थर्ड ऑप्शन में जी और फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है पी और आर। यहाँ पर फोर्थ हमारा दे रखा है पी। अब आप देखिए फोर्थ ऑप्शन में फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन में किस में पी दे रखा है, तो आप देखिए जो हमारा फर्स्ट ऑप्शन है उसमें पी दे रखा है। मतलब मैं ये आपको ये ट्रिक उसके लिए बता रहा हूँ कि अब आप पूरे नंबर्स को या पूरे लेटर्स को डिकोड नहीं करना चाहते हैं, तब अगर आप पूरे लेटर्स को डिकोड कर लेते हैं तब तो आप आराम से निकाल ही लेंगे, बट आप इतने ही कोई इतने ही लेटर्स को डिकोड करके भी फाइंड आउट कर सकते हैं। अब आप देखिए यहाँ पर फोर्थ लेटर पी दे रखा है और ऑप्शन ए में भी हमारा फोर्थ लेटर पी है, मतलब हमारा ऑप्शन ए जो दे रखा है वो हमारा सही आंसर है। ठीक है, चलिए यहाँ पर अगर आपको लिखना है तो यहाँ पर आप पूरे भी लिख सकते हैं। अगर आप आई आई हमारा किस नंबर पे आता है, नाइन, नाइन में से टू सॉरी आई आता है हमारा नाइन, नाइन में से टू माइनस किया तो सेवन पे आता है हमारा जी, यहाँ पर जी लिखेंगे। और एफ आता है हमारा सिक्स नंबर पर, सिक्स में से टू गया तो डी फोर्थ नंबर पे आता है। एल आता है हमारा ट्वेल्थ नंबर पर और ट्वेल्व में से जब टू माइनस करेंगे तो टेन, टेन पर आता है हमारा जी। अब आप यहाँ पर मैच कर सकते हैं कि हमारा ये किस ऑप्शन में दे रखा है। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने आपको जो ट्रिक बताया था ना, देखिए नंबर्स में रिवर्स ऑर्डर में जाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। जैसे आपको I nine दे रखा है तो माइनस टू सेवन ये थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है, है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना है, फर्स्ट लेटर ए दे रखा है, प्लस टू किया, प्लस करने पर आप आराम से फाइंड आउट कर लेते हैं। तो अगर आप एक जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहते हैं तो पूरे को डिकोड ना करके कुछ लेटर्स को डिकोड करके आप मैच कर सकते हैं, किस ऑप्शन से आपका मैच कर रहा है, आप उसी को आंसर टिक कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन पर। इसमें हमें क्या दे रखा है, देखिए if A equal to one, B equal to three, C equal to five, D equal to seven and Z equal to fifty one. देखिए इसमें ए के लिए हमें क्या कोड दे रखा है, ए के लिए दे रखा है वन, बी के लिए दे रखा है थ्री, सी के लिए दे रखा है फाइव एंड डी के लिए दे रखा है सेवन एंड इस तरीके से जेड दे रखा है हमें फिफ्टी वन। ठीक है, अब इसमें पूछा क्या है हमसे, then what will be the sum of the letter of word fresh. इन्होंने कहा है हमारा हमसे कि जो फ्रेश वर्ड है, फ्रेश जो हमारा वर्ड है, आप ऐसे क्वेश्चंस करके माइंड फ्रेश हो जाता है ना, इसी फ्रेश का हमें क्या निकालना है कि इन लेटर्स का सम क्या होगा। <clears throat> अब देखिए, आप यहाँ पर ए को वन दे रखा है, बी को कितना दे रखा है, बी को दे रखा है थ्री, सी को दे रखा है फाइव। अब देखिए रियल में बी होता कितना है, बी हमारा किस नंबर पर आता है, टू पर, सी आता है हमारा थ्री पर, डी आता है हमारा फोर्थ नंबर पे, जेड आता है ट्वेंटी सिक्स। अब आपको कहीं ना कहीं कुछ एक इन लेटर्स में सिमिलैरिटी दिख रही होगी। टू का थ्री लिखा है, थ्री का फाइव, फोर का सेवन, ट्वेंटी सिक्स का फिफ्टी वन। मतलब हमने क्या किया, इस नंबर को डबल करके, इस नंबर को डबल करके माइनस वन कर दिया। ट्वेंटी सिक्स का डबल फिफ्टी टू और यहाँ पर क्या लिखा है फिफ्टी वन, थ्री का डबल सिक्स, यहाँ पर क्या लिखा है फाइव, टू का डबल फोर, फोर माइनस वन थ्री। अब वन का डबल कितना होना चाहिए था टू, और टू माइनस वन वन, ये वन का वन, ए का वन होता है ना, तो ए का डबल कितना होता है टू और टू माइनस वन वन। इस तरीके से हमें पता चल गया कि जो भी हमारी कोडिंग हो रही है वो उसमें कौन सा फॉर्मूला लग रहा है, टू एन माइनस वन। ये हमारा इसमें फॉर्मूला लग रहा है two n minus one, n हमारा ये है। देखिए सपोज सी, सी में क्या आता है थ्री, तो two into three six, six minus one five. Z आता है ट्वेंटी सिक्स, जेड हमारा कितना होता है ट्वेंटी सिक्स, तो two into twenty six fifty two, fifty two minus one fifty one. इस तरीके से हमें ये डिकोडिंग दे रखी है। अब हमें फ्रेश जो वर्ड है हमारा, इसका हमें डिकोड करके सम निकालना है इनके लेटर्स का। तो किस तरीके से निकालेंगे ये देखिए, मैं ऐसे साफ कर देता हूँ। एफ, एफ आता है हमारा सिक्स नंबर पर, आर आता है एटीन, ई आता है फाइव, एस आता है हमारा नाइनटीन और एच आता है एट। अब मैंने आपको क्या बताया था, इंटू टू माइनस वन, मतलब डबल करके वन माइनस करना है, तभी हमें ये वाले कोड मिलेंगे। तो सिक्स का डबल होता है twelve, twelve minus one eleven, R का डबल एटीन, सॉरी एटीन का डबल थर्टी सिक्स, तो इसका थर्टी फाइव, फाइव का डबल टेन तो नाइन, नाइनटीन का डबल थर्टी एट, थर्टी सेवन, eight का डबल होता है हमारा सिक्सटीन और सिक्सटीन माइनस वन फिफ्टीन। अब आपको इनका सम करके बताना है, तो आप सम कर लीजिए, फिर आप हमें बताइए इसका सम कितना होगा।
चलिए मैं इसका सम बताता हूँ आपको। इसका जो हमारा सम कितना होगा, फाइव और सेवन ट्वेल्व, ट्वेल्व और नाइन ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी सेवन, टू हमारा कैरी हो जाएगा तो two one three, three three six, six three nine one ten, मतलब जो हमारा सम आएगा वो कितना आ रहा है वन ज़ीरो सेवन, है ना। तो इस लेटर का, इस हमारे वर्ड का जो हमारे लेटर्स का सम आ रहा है ये कोडिंग यूज़ करके या फिर ये वाला लॉजिक यूज़ करके, तो इसका जो सम आ रहा है वन ज़ीरो सेवन। अब आप ऑप्शन में दे रखा है ऑप्शन सी जो हमारा है वन ज़ीरो सेवन, ये हमारा सही ऑप्शन होगा। ठीक है, चलिए ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन था। चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। अगले क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा है, देखिए <clears throat> अब देखिए ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन है। A equal to one, B equal to two, C equal to three, D equal to four and Z equal to twenty six. ठीक है, इसमें मैं दे रखा है A equal to one, B equal to two, C equal to three, मतलब जो हमारी प्लेसेस होती हैं ए फर्स्ट पोजीशन पर आता है, बी सेकंड, सी थर्ड, ये मैं इस तरीके से जेड हमारा दे रखा है ट्वेंटी सिक्स। अब आगे हमसे क्या पूछा है, इन्होंने कहा है रेड, रेड जो वर्ड है उसका कोड दे रखा है फोर्टी टू। ये देखिए आर ए टी, इस वर्ड का मैं जो सम दे रखा है, जिनके लेटर्स का सम वो कितना दे रखा है फोर्टी टू। अब आपको बताना है कि इसमें से हमारा क्या लॉजिक यूज हुआ है, तो आपको ये बताना है कि हमारा कौन सा लॉजिक यूज हुआ है, तब जाकर हमारा ये सम जो है लेटर्स का ये हमारा आ रहा है फोर्टी टू। अब देखिए इसमें आप क्या करेंगे, आर जो हमारा है एटीन्थ पोजीशन पर आता है, ए हमारा आता है फर्स्ट पोजीशन पर और टी आता है ट्वेंटियथ पोजीशन। बट इनका जब हम सम कर रहे हैं तो हमें कितना मिल रहा है, twenty plus eighteen, thirty plus one, thirty nine, thirty nine मिलना चाहिए था, बट यहाँ पर कितना आ रहा है फोर्टी टू, है ना। इसमें हमारा सम कितना आ रहा है फोर्टी टू, और जो मैं सम दे रखा है ये मैं लॉजिक यूज़ करके अगले लेटर में, अगले वर्ड में जो मैं फाइंड आउट करना है उसमें हम अप्लाई करेंगे। तो देखिए इसमें हम क्या लॉजिक यूज़ करेंगे कि हमें इसका सम फोर्टी टू मिले। आपने अगर देखा होगा कि ए ए हमारा स्टार्टिंग से किस पोजीशन पर आता है फर्स्ट, और लास्ट से अगर हम रिवर्स ऑर्डर में काउंट करें तो इसका ये कौन सी पोजीशन पर आता है ट्वेंटी सिक्स।
सेम बी, बी के लिए अगर हम देखें तो बी हमारा स्टार्टिंग से आता है सेकंड पोजीशन पर और आखिरी से आता है हमारा ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पर। सेम सी के लिए, डी के लिए ऐसे ही हम अप्लाई करेंगे जेड तक के लिए, ठीक है। अब देखिए सी हमारा स्टार्टिंग से आता है थर्ड पोजीशन पर और लास्ट से हमारा जो आता है वो आता है ट्वेंटी फोर्थ पोजीशन पर, ठीक है। तो आपने एक चीज़ देखा होगा कि इन दोनों का सम कितना हो रहा है ट्वेंटी सेवन, यहाँ पर भी इन दोनों का सम ट्वेंटी सेवन, यहाँ पर भी इन दोनों का सम ट्वेंटी सेवन। तो हम क्या करेंगे, रिवर्स में, रिवर्स में ऑर्डर, सॉरी रिवर्स में लेटर की पोजीशन फाइंड आउट करने के लिए हम ट्वेंटी सेवन से माइनस कर देंगे, ठीक है। देखिए आर जो हमें, आर की जो पोजीशन है एटीन पोजीशन है। अब हमें इसकी रिवर्स से पोजीशन फाइंड आउट करना है कि हमारा रिवर्स ऑर्डर में जेड से अगर हम काउंट करेंगे तो आर हमारा किस पोजीशन पर आएगा। तो हम क्या करेंगे, ट्वेंटी सेवन से माइनस कर देंगे एटीन, ट्वेंटी सेवन से माइनस किया एटीन तो कितना आया हमारा नाइन। अब देखिए ट्वेंटी सेवन में से वन गया तो कितना आया ट्वेंटी सिक्स, जो कि देखिए यहाँ पर दे रखा है ए हमारा रिवर्स में ट्वेंटी सिक्स पोजीशन पर आता है। और ऐसे ही हम टी को देखेंगे तो ट्वेंटी सेवन में से जब ट्वेंटी जाएगा तो हमारा जाएगा ये सेवेंथ पोजीशन पर, ठीक है, रिवर्स ऑर्डर में सेवेंथ पोजीशन पर। अब आप देखिए अगर आप इन तीनों नंबर को ऐड करते हैं twenty six plus nine thirty five, thirty five plus seven कितना होता है फोर्टी टू। देखिए हम हमें यहाँ पर भी फोर्टी टू दे रखा है, मतलब ये जो हमारे लेटर्स थे इनकी रिवर्स पोजीशन का सम फोर्टी टू आ रहा है। तो हमें यहाँ पर ये लॉजिक तो फाइंड आउट हो गया कि हमें ये नंबर कैसे फाइंड आउट करना था फोर्टी टू। अब हम क्या करेंगे कि सेम लॉजिक अपने क्वेश्चन में लगाएंगे। तो हमें जो वर्ड दे रखा है ड्रेन, इसमें हमें फाइंड आउट करना है कि इसके लेटर्स का सम कितना होगा। चलिए हम फाइंड आउट करते हैं। देखिए यहाँ पर हम फाइंड आउट करते हैं ड्रेन जो हमारा वर्ड दे रखा है ड्रेन, ओके। अब हमें इसके लेटर्स की पोजीशन का सम निकालना है। तो डी आता है हमारा फोर्थ पोजीशन पर, आर आता है एटीन पोजीशन पर, ए आता है फर्स्ट, आई आता है नाइन और एन आता है हमारा फोर्टीन पोजीशन पर, ठीक है, एन आता है हमारा फोर्टीन पोजीशन पर। अब इनकी रिवर्स पोजीशन हमें फाइंड आउट करना है तो twenty seven minus four twenty three, twenty seven minus eighteen nine, ये ट्वेंटी सिक्स, ये एटीन और ये थर्टीन, ठीक है।
हमें इन लेटर्स की रिवर्स से पोजीशन पता चल चुका है, ठीक है। अब हमें सिर्फ क्या करना है, इन सम इन नंबर्स का ऐड करना है। तो ऐड करने पर आपको क्या नंबर मिलेगा ये आप आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। इन सम को, इन नंबर्स को ऐड करिए तो हमें जो वर्ड मिले, वो नंबर मिलेगा वो होगा 89। अब आप बताइए 89 हमारा किस ऑप्शन में दे रखा है, तो 89 हमारा ऑप्शन ए में दे रखा है, तो ए हमारा सही आंसर होगा। चलिए बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन हमसे पूछा है, if request is written as, ये कोड दे रखा है, then what will be the code for protest. Request का हमें कुछ कोड दे रखा है और प्रोटेस्ट का हमसे पूछा है। चलिए लिखते हैं यहाँ पर, ये हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन है। रिक्वेस्ट का हमें कोड क्या दे रखा है, S two R five two T और यू. अब आपको इनमें रिलेशन फाइंड आउट करना है कि यहाँ पर हमारा कौन सा लॉजिक यूज हो रहा है, ठीक है। देखिए यहाँ पर आपको ये डायरेक्ट दिख रहा होगा, आर के बाद एस आता है, ठीक है, बट ई के बाद एफ आना चाहिए था जो कि यहाँ पर नहीं दे रखा है। फिर देखिए क्यू के बाद आर आता है तो यहाँ पर दे रखा है क्यू के बाद are, you की जगह लेकिन फाइव दे रखा है, ई की जगह टू दे रखा है, एस के बाद टी आता है और टी के बाद यू आता है। अब देखिए आपको कहीं ना कहीं देखकर समझ में आ रहा होगा कि जो हमारे कॉन्सोनेंट है, जो हमारे कॉन्सोनेंट्स हैं, उनका हमें नेक्स्ट लेटर दे रखा है। इसमें देखिए ये हमारा कॉन्सोनेंट था, इसका नेक्स्ट लेटर दे रखा है, इसके बाद क्यू हमारा कॉन्सोनेंट है, इसका नेक्स्ट लेटर, एस हमारा कॉन्सोनेंट है और टी हमारा कॉन्सोनेंट है। बट जो हमारे वॉवल्स हैं इनका हमें ये कोडिंग दे रखी है टू फाइव टू इस तरीके से। तो इसमें हमारा जो लॉजिक यूज हो रहा है मैं आपको बताता हूँ, ये नया टाइप का क्वेश्चन है और ये एग्जाम में पहले आ भी चुका है। तो इसका कोड क्या है, आपके पांच वॉवल्स होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, ए ई आई ओ यू, हमारे पांच वॉवल्स होते हैं, ठीक है। अब देखिए ई की जगह कितना दे रखा है, टू, तो यहाँ पर हमने यहाँ पर हमने टू लिख लिया और यू की जगह दे रखा है फाइव। अब देखिए आपको यहाँ से कुछ देखकर समझ में आ रहा होगा, ए ई आई ओ यू, ये हमारा सेकंड पोजीशन पर था, ये फिफ्थ पोजीशन पर, मतलब जो भी हमारा लेटर जिस पोजीशन पर है वही हमारा यहाँ पर कोड है। ई सेकंड पोजीशन पर आता है, ई का कोड टू है, you fifth position पर आता है तो यू का कोड फाइव है, और देखिए यहाँ पर भी ई का कोड टू है। अब हमें किस लेटर का निकालना है कोड, तो वो हमारा लेटर दे रखा है प्रोटेस्ट, ठीक है, यहाँ हमने लिखा वर्ड प्रोटेस्ट।
प्रोटेस्ट, ठीक है। अब इनमें जो हमारे कॉन्सोनेंट्स हैं उनका हमें नेक्स्ट लेटर लिखना है और जो हमारे वोवल्स हैं उनकी हमें ए ई आई ओ यू में पोजीशन देखकर लिखना है, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पी का नेक्स्ट लेटर होता है पी का क्यू, आर के बाद एस, ये हमारा वोवल है, टी के बाद आता है हमारा यू, ये हमारा वोवल है, एस के बाद आता है टी और टी के बाद आता है यू। देखिए आपके पास ऑप्शन फाइंड आउट करने के दो दो तरीके हैं। या तो आप इन लेटर्स को ही देखकर ऑप्शंस में से फाइंड आउट कर सकते हैं कि आपका ऑप्शन कौन है, या फिर आप इनकी पोजीशंस भी फाइंड आउट कर सकते हैं। ये सिर्फ दो लेटर्स रह गए हैं जो कि दोनों वोवल्स हैं, और वोवल्स में आप देख सकते हैं ओ हमारा आता है फोर्थ पोजीशन पर, ओ हमारा फोर्थ पोजीशन पर और ई आता है हमारा सेकंड पोजीशन पर। अब आपको ये पूरा डिकोडेड फॉर्म दे रखा है, तो आप देख लीजिए Q S four U, Q S four U, देख लीजिए आपको यहाँ पर ए और सी ऑप्शन में क्यू एस फोर यू दे रखा है, फिर लास्ट में दे रखा है टू टी यू, तो टू टी यू ये हमारा ऑप्शन दे रखा है ऑप्शन सी में, तो हमारा ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं, बस आपको सिर्फ इनमें लॉजिक फाइंड आउट करना होता है, ठीक है। देखिए होता क्या है कि जब कोई पर्सन या कोई स्टूडेंट सक्सेस हो जाता है ना, तो आदमी उसकी सिर्फ सक्सेस या फिर प्लस पॉइंट देखता है, बट उसने जो स्ट्रगल किया वो आदमी काउंट नहीं करता है ना। तो ये आपके लिए थोड़ा सा स्ट्रगल है, आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना है। इसी तरीके से जब आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे ना, तो लॉजिक आपको ऑन टिप्स याद हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछा है, ये हमारा सेवेंथ क्वेश्चन है। A equal to one, B equal to two, C equal to three. ये मैं पुराने क्वेश्चंस की तरह दे रखा है, ठीक है। ये ये हमारा फर्स्ट पोजीशन पर आता है, B second, C third, same way Z आता है हमारा ट्वेंटी सिक्स पर। आगे क्या पूछा है हमसे, if pager equal to twenty nine, इसमें मैं कोड दे रखा है पेजर का। पेजर का जो हमारा कोड है वो है ट्वेंटी नाइन और हमसे निकालना क्या है, क्लॉक का हमें कोड निकालना है, या फिर क्लॉक के लेटर्स का जो सम है वो हमें फाइंड आउट करना है। तो देखिए पेजर जो हमारा वर्ड दे रखा है, इसका हमें जो लेटर का सम दे रखा है वो कितना दे रखा है, ट्वेंटी नाइन। अब देखिए आप सबसे पहले क्या करेंगे कि इन लेटर्स को, इन लेटर्स के नंबर लिखेंगे, ठीक है। तो हमारा पी किस पोजीशन पर आता है, यह आता है हमारा सिक्सटीन, ये वन, ये आता है सेवन, ये आता है फाइव और आर आता है हमारा एटीन पोजीशन पर, ठीक है। अब अगर आप इनको ऐड करते हैं तो sixteen plus one seventeen, seventeen और फाइव ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू और eighteen forty plus seven forty seven, but यहाँ पर हमें दे रखा है ट्वेंटी नाइन, ठीक है। अब आप क्या करेंगे कि इनका लॉजिक फाइंड आउट करेंगे कि इसमें हमारा कौन सा लॉजिक यूज़ हुआ है। तो देखिए कभी कभी क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा कर देता है एग्जामिनर, तो हमें उसका लॉजिक पकड़ना है सबसे पहले। हम चलिए एक और तरीका इसमें लगा कर देखते हैं। अगर हमने क्या किया, इन दोनों लेटर्स का, सॉरी इन दोनों नंबर्स का सम किया, सिक्स प्लस वन सेवन, और ये वन, ये सेवन, ये फाइव और यहाँ पर एट प्लस वन कितना हुआ नाइन। अगर आप इनको एक बार ऐड करके देखिए, सेवन और वन एट, एट और सेवन फिफ्टीन, फिफ्टीन और फाइव ट्वेंटी और प्लस नाइन ट्वेंटी नाइन, जो कि यहाँ पर दे रखा है। तो देखिए आपको यहाँ पर क्वेश्चंस में सिर्फ थोड़ा सा आपको क्वेश्चन घुमा दिया, तो इसमें स्टूडेंट को यही क्वेश्चन एक बहुत टफ लगने लगता है, है ना। तो अब आपसे किस लेटर का पूछा है, क्लॉक जो हमारा वर्ड है क्लॉक, हमें इनके लेटर यूज करके, तो सी को हम लिखते हैं थ्री, एल को क्या लिखते हैं ट्वेल्व, ओ को लिखते हैं फिफ्टीन, सी को लिखते हैं थ्री और के को लिखते हैं इलेवन, ठीक है, सॉरी सी को लिखते हैं यहाँ पर थ्री। अब देखिए ये ये जो हमारे डबल डिजिट वाले लेटर है ना, डबल डिजिट वाले नंबर्स हैं, इनको हमें सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करना है। तो कैसे कन्वर्ट करना है, two plus one three, five plus one six और वन प्लस वन टू। ये तो हमारे ऑलरेडी सिंगल लेटर में है। अब आपको इनका सम करना है, three plus three six plus six twelve, twelve plus three fifteen और प्लस टू सेवनटीन। तो सेवनटीन जो हमारा ऑप्शन सी में दे रखा है ये हमारा सही आंसर है, ठीक है। चलिए बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ठीक है। <clears throat> देखिए मैंने आपको एग्ज़ाम निकालने का मूल मंत्र पहले बता चुका हूँ कि अगर आप डेली एक टेस्ट देते हैं तो आप मानकर चलना सिलेक्शन के बहुत करीब हैं। अगर आप टेस्ट नहीं देते हैं तो फिर आपको एग्जामिनेशन हॉल में काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि अगर आप जब आप डेली टेस्ट देंगे ना तो आपका एक माइंडसेट हो जाएगा कि हम एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हुए हैं, है ना। तो आपको एक डेली एक टेस्ट देना बहुत ही ज़रूरी है, उससे आपकी प्रैक्टिस भी बनेगी, टाइम मैनेजमेंट आपको करना आ जाएगा और एक्यूरेसी के ऊपर आपकी अच्छी कमांड बन जाएगी कि आपको कितनी एक्यूरेसी रखना है या फिर आप जो टेस्ट दे रहे हैं उसमें आपकी कितनी एक्यूरेसी बन रही है। चलिए इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है ये हमारा एट्थ क्वेश्चन है। If red is coded as six seven two zero, red जो हमारा बर्ड है ये इसका मैं क्या दे रखा है सिक्स सेवन टू जीरो, ठीक। अब हमें ब्लैक जो बर्ड है, ब्लैक बी एल ए सी के, ये हमारा ब्लैक बर्ड है, इसके लिए हमें फाइंड आउट करना है कि हमारा क्या कोड होगा। अब देखिए मैंने आपको सबसे सिंपल तरीका बता रखा है पहले कि अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो सबसे पहले आप क्या करिए, इन लेटर्स के नंबर लिखिए, ये हमारे किस पोजीशन पर है, ठीक है। देखिए ये आता है हमारा एटीन्थ पोजीशन पर, ई आता है फिफ्थ पोजीशन पर और डी आता है हमारा फोर्थ पोजीशन पर। अब आप इनको अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो फिफ्टीन फोर ज़ा ट्वेंटी और ट्वेंटी इंटू एटीन तो हमारा कितना हो जाएगा, एटीन टू ज़ा थ्री, सॉरी एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स और थ्री हंड्रेड सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री सिक्सटी तो नहीं दे रखा है, तो अब यहाँ पर कौन सा लॉजिक यूज़ हुआ है, अब आप इनको ऐड करेंगे तो भी कुछ नहीं आ रहा है। तो आप यहाँ पर एक थोड़ा सा ध्यान दे ध्यान से देखिए, <clears throat> यहाँ पर जो हमारा एटीन वर्ड दे रखा है, यहाँ पर फाइव दे रखा है, यहाँ पर फोर दे रखा है, तो कहीं ना कहीं इस फोर में अगर हम इस फोर में अगर हम प्लस टू कर दें तो ये हो जाएगा सिक्स, इस फाइव में प्लस टू कर दें तो हो जाएगा सेवन, सॉरी अगर इसमें आप प्लस टू करते हैं तो हो जाता है सेवन, और इस एटीन में अगर प्लस टू करते हैं तो कितना हो जाता है ट्वेंटी। अब आप देखिए कुछ ना कुछ आपको सिमिलरिटी दिख रही है ना, पहले सिक्स आया, फिर सेवन आया, फिर ये बर्ड ट्वेंटी आया। आया आपको कोड समझ में? मतलब इनके जो हमारे नंबर्स दे रखे हैं जिस पोजीशन पर, उनमें टू ऐड करना है और इनको रिवर्स पोजीशन में लिखना है, टू ऐड करके रिवर्स पोजीशन पर लिखना है, ठीक है। तो अब आप सेम लॉजिक सेम लॉजिक है जो कि आप यहाँ पर लगाएंगे। बी आता है हमारा सेकंड पोजीशन पर, एल आता है हमारा जे के एल ट्वेल्थ पोजीशन पर, ए आता है फर्स्ट, सी आता है थर्ड और के आता है तुम्हारा इलेवेंथ पोजीशन पर। अब देखिए ये आपने लेटर्स तो लिख लिए, सॉरी लेटर्स की पोजीशंस लिख लिए। अब आपको क्या करना है, टू ऐड करके रिवर्स ऑर्डर में लिखना है। तो मैं डायरेक्ट ही यहाँ पर आपको लिख के बताता हूँ। देखिए एग्जामिनेशन में आपको टाइम भी सेव करना है, है ना, टाइम भी सेव करना है और फास्ट करना है। तो आप हर चीज़ लिखने मत बैठ जाना वहाँ, मैं तो सिर्फ आपको बताने के लिए, कंसेप्ट समझाने के लिए या इन क्वेश्चंस के टाइप बताने के लिए आपको मैं यहाँ पर लिख के दिखा रहा हूँ। आप एग्जामिनेशन हॉल में से लिखने मत बैठ जाना, ठीक है। अब आप देखिए टू में प्लस टू करेंगे तो फोर, फोर का यहाँ पर हमारा क्या आता है, ये देखिए हमने यहाँ पर फोर लिख लिया, मतलब यहाँ पर जब टू ऐड किया तो फोर, फोर यहाँ पर आ गया। ट्वेल्व में प्लस टू करेंगे तो फोर्टीन, ये फोर्टीन आ गया। One plus two three, three plus two five और इलेवन प्लस टू थर्टीन, ठीक है। तो ये हमारा कोड है ब्लैक के लिए। अब आप यहाँ से मैच कर सकते हैं कि किस ऑप्शन में हमें ये दे रखा है। One sorry one three five three one, one three five three one, ये देखिए हमारा one three five three one option A और ऑप्शन सी दोनों में दे रखा है। तो अब आपको इसके आगे भी चेक करना होगा, one three five three one, one three five three one double four. अब आप देखिए one three five three one double four, तो ऑप्शन जो सी दे रखा है वो हमारा सही ऑप्शन है, one three five three one double four, ये हमारा सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि यहाँ पर क्वेश्चंस बहुत ईजी होते हैं, सिर्फ उनमें लॉजिक फाइंड आउट करना होता है, है ना। अगर आप इन क्वेश्चंस की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो डेफिनेटली आपको ये क्वेश्चंस का लॉजिक बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा और एग्जामिनेशन हॉल में आपको इस टाइप के क्वेश्चंस सेकंड्स में आप सॉल्व आउट कर लेंगे, है ना। चलिए मैं coding decoding की और भी मेरी आ, कुछ टाइप्स हैं जो मैं अगली क्लासेस में लूँगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you friends.